तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो कि ucl सॉफ्टवेयर को मैंने लॉगिन करके जो कि साइन करके मैंने यहाँ पर ओपन कर चुका हूँ और यहाँ पर ucl पर नया सर्विस एक आ चुका है, ऐड हो चुका है। तो भाई अभी जो कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है csc ucl का आधार ucl center लेने का। जितने भी भेली भाई बैंक बीसी बैंक मित्र बने हुए हैं और उनको आधार सेंटर का जरूरत है तो भाई आज से आप जो कि रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। सब कुछ कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। उससे पहले जान लो कि भाई अभी फिलहाल 2023 में कितना कमाई होने वाली है। वैसे भी हमें आधार सेंटर के माध्यम से अच्छा खासा कमाई होती है और उसमें और एक सर्विस ऐड कर दिया गया है जिसके माध्यम से हम उससे भी और ज्यादा कमाई कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है एंटर रेसिडेंट आधार नंबर। मतलब दोस्तों यहाँ पर हमारा जो कि ऑलरेडी यहाँ पर चेक हो जाएगा कि किसका डॉक्यूमेंट अपडेट हुआ है किसका नहीं हुआ है, क्योंकि भाई जिन लोगों का डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं हुआ है उनका जो कि आधार कार्ड को सस्पेंड कर दिया जा रहा है, जो भी डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं करेगा। तो भाई अभी हमारा सेंटर पर भीड़ भाड़ लगने वाली है। तो सुनो, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुई है आधार ucl center लेने के लिए। जितने भी बैंक मित्र भाई सीएससी के तरफ से बैंक बीसी चलाते हैं, बैंक मित्र बने हैं, उन सभी वीएलई भाई के लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज है। तो वीडियो को लास्ट तक देखो और आधार सेंटर लेने का प्रोसेस जान के जाओ और भाई एक महीने के अंदर अंदर आधार सेंटर आप भी ओपन कर लो। तो भाई पहले मैं यहाँ पर मेरा आधार नंबर डाल के थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ क्या बता रही है आधार नंबर डालने के बाद, उसके बाद आगे हम बात करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल दिया और इसे मैं ओके दबा दिया और यहाँ पर देख सकते हो document present for the resident so so no need to update then resident document. Okay मैंने क्लिक कर दिया। जिसका डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होगा या जिसका डॉक्यूमेंट अपडेट नहीं है वहां पर लिख देगा। और यहां पर हमें ऑप्शन भी दे दिया गया है ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपडेट। पहले से हमारा ऑनलाइन अपडेट और प्रिंट आधार था, अभी ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपडेट का भी ऑप्शन आ चुका है। ये बहुत दिनों से मैंने पहले से भी अपडेट दे चुका हूं यूट्यूब पर। तो भाई आप बात कर लेते हैं हमें मिलेगा तो ucl center कैसे मिलेगा। तो भाई देखो 100% मिलेगा। सीएससी बुला बुला के दे रही है कि आधार सेंटर खोलो अपने एरिया में, डॉक्यूमेंट अपडेट का काम करो, लोगों का mobile number link update correction का काम करो। बहुत लोग ऐसे होंगे कि ऑनलाइन पर तो रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है, ये हो रहा है, आप झूठ बोल रहे हो। तो भाई जिनको ये मन में ये वाला ख्याल आ रही है वो वीडियो को यहां से छोड़ के जा सकते हो। जिसको एक्चुअली में खोलना है आधार सेंटर ucl center, वो भाई ये वाला वीडियो को लास्ट तक देखो, क्योंकि भाई मेरे पास आधार ucl center है, आप यहाँ पर देख सकते हो। मैंने जो कि सॉफ्टवेयर को ओपन करके रखा हूं, तो भाई मुझे पता है कैसे क्या रजिस्ट्रेशन होती है, क्या प्रोसेस होती है, कैसे मिलती है। तो आपको मुझे मेरे पर भरोसा है, ट्रस्ट है, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखो। तो भाई बहुत दिनों के बाद मेरा फेस आपको दिखा रहा हूं, क्योंकि भाई मेरा काम में भी मैं थोड़ा बिजी था, तो इसलिए मैं जो कि जितना जल्दी अपडेट मिल रहा था उतना जल्दी मैं आपको अपडेट दे दे रहा था। और उतना ज़्यादा मैं जो कि यहाँ पर एक्टिव भी नहीं था, अभी से मैं एक्टिव होने वाला हूँ। तो भाई बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में। देखो भाई ये 100% कंफर्म है कि आपको ना आधार ucl center मिल जाएगा और सीएससी सभी वीएलई भाई को दे रहा है, जो वीएलई भाई भी बैंक मित्र बना है और जिनके पास सीएससी के थ्रू मिला हुआ बैंक बीसी पॉइंट है। तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में जानने के लिए दोस्तों देखो सुनो, ऑनलाइन पर रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही है, 100% कंफर्म है और बहुत ऐसे कम वीएलई होंगे जिनका जो कि ऑनलाइन पर अप्रूव हुआ है और 95% लोगों का ऑफलाइन पर ही जो कि आईडी पासवर्ड बनवाया गया है। ये बात आपको ध्यान से सुन लेना है और जान लेना है। तो भाई देखो मैं क्यों आपको जो कि 100% गारंटी के साथ दे के ये बात बता रहा हूं, क्यों भाई एक दिन हमारा बीसी हुआ था, जो भी, जो भी बैंक मित्र भाई है उनको पता ही होगा बीसी का मतलब क्या है। मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंस हुआ था, हमारा डीएम सर थे, हमारा डिस्ट्रिक्ट जो सर होते हैं, उसके बाद हमारा जो बैंक बीसी का हेड होते हैं, जो भी टेक्निकल एरर वगैरह देखते हैं वो थे, और हमारा जितने भी वीएलई भाई थे सब लोग हम जो कि वीसी पर ज्वाइन थे। वहां पर सब कुछ बातचीत हुई, टारगेट वगैरह जो भी काम करना है बैंक बीसी में सब कुछ बात होने के बाद लास्ट में हमारा डीएम सर ये बताए हैं कि जो लोग भी आधार ucl center खोलने के लिए ट्राई कर रहे हैं वो लोग अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो भी होती है पूरा करके मुझे अपना डॉक्यूमेंट मेल करो या हार्ड कॉपी मेरे ऑफिस पर भेजो। मतलब समझ रहे हो, डीएम सर खुद बोले कि अपना जो भी डॉक्यूमेंट लगती है हमारा ucl center में वो डॉक्यूमेंट पत्र आपके पास है तो भेजो, मैं आपको 20 से या एक महीने के अंदर अंदर आईडी पासवर्ड दिला दूं। मतलब देखो भाई मेरा बीसी पॉइंट है उत्कल ग्रामीण बैंक का, जितने भी मेरा उत्कल ग्रामीण बैंक वीएलई भाई जुड़े थे सबको ये बोला गया, मतलब जितने भी सीएससी के साथ बीसी पॉइंट लिए हैं सबको ये बात बोला जा रहा है अपने अपना डीएम सर की तरफ से, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर की सर की तरफ से। तो भाई आपका भी बीसी हुआ होगा तो आपको भी बताया होंगे, या तो आप खुद अपना डीएम सर से बात कर सकते हो कि मुझे लेना है। उससे पहले और एक जरूरी बात है कि आपके पास भाई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा होना चाहिए। देखो मेन चीज ये है कि आपके पास एक स्टैटिक आईपी होना चाहिए जिसके माध्यम से आप आसानी से आधार ucl center ले सकते हो। उसके लिए दोस्तों आप या तो बीएसएनएल से बात कर सकते हो, आप ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हो, या तो दोस्तों आप एयरटेल जियो से भी बात कर सकते हो, आप शहरी इलाके में रहते हो तो ज्यादा से ज्यादा आपको आसान होगा स्टैटिक आईपी लेने के लिए बीएसएनएल से। तो भाई आप बीएसएनएल से आप कांटेक्ट कर सकते हो। ये होती है मेन चीज जिसके माध्यम से हमें मिलने के लिए थोड़ा दिक्कत हो जाती है, तो आप ये वाला काम कर लो, बीएसएनएल से बात कर लो, या तो अपना जो भी शहरी इलाके में रहते हो तो भाई एयरटेल और जियो से बात कर सकते हो। दूसरी बात यह कि भाई बहुत लोग जो कि आधार ऑपरेटर या सुपरवाइजर में फेल हो जाते हैं, तो भाई उनके लिए मैं आपको सीधी सी बात बता देता हूं, जो UIDAI ने जो 520 क्वेश्चन जो दिया है उसे डाउनलोड कर लो, प्रिंट कर लो, पढ़ लो और आसानी से पास कर लो। मैंने भी यही प्रोसेस अप्लाई किया था और मैंने भी पास कर लिया भाई। आपको वही प्रोसेस अप्लाई करना है। कहीं पर आप दो चार मतलब रुपए दे देंगे या हजार दो हजार दे देंगे और हम पास हो जाएंगे, ऐसा गलत बात है भाई। खुद पढ़ो और खुद आगे बढ़ो, यही जेन्युइन तरीका है। और आपको बस लैपटॉप नहीं लेना है, आपका जो पुराना लैपटॉप है उसमें भी चल जाएगा, या तो आप जो कि मैंने और एक डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया वो वाला वीडियो देख सकते हो। आपका जो भी पुराना कंप्यूटर है वहां पर भी आप चला सकते हो, कुछ सामान चेंज कर। क्यों बेकार में पचास या साठ हजार रुपये आपको लगाना है, उतना नहीं लगाना है, क्योंकि भाई कमाई तो होती है, उतना भी ज्यादा कमाई नहीं होती है। एक कस्टमर से हमें बत्तीस रुपये मिलती है, मतलब सत्रह रुपये कितना पैसा कटती है, मतलब अठारह रुपये मान लो, और पचास रुपये से अठारह रुपये कट गया तो हमें बत्तीस रुपया ही बचती है। तो अच्छा खासा ही कमीशन मिलती है। और अभी हमें जो कि डॉक्यूमेंट अपडेट में भी अच्छा खासा पैसा मिलने वाली है, तो वहां पर आपको मैनेजमेंट हो जाएगा। तो भाई जिनको भी आधार ucl center लेना है, बीसीए पॉइंट है, तो अपना डिस्ट्रिक्ट मैनेजर सर के साथ बात कर सकते हो। आपको हंड्रेड परसेंट क्या टू हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि भाई मिल जाएगा। बस स्टैटिक आईपी मेन चीज है, other operator supervisor certificate main चीज है, और आपके पास बीसी पॉइंट होना मेन चीज है। इतना सब कुछ है तो भाई आपको मिल जाएगा। उसके बाद आपको बैनर फैनर चिपका के सब कुछ आपको देना है, पहले आपको ये वाला प्रोसेस अप्लाई करना है। और भाई आप ऐसे ही वेट करते रहेंगे हमारा ऑनलाइन पर कब आएगा और हम कब जो कि रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो भाई आप वैसे ही वेट करते रह जाओगे। सीधी सी बात है, डायरेक्ट कांटेक्ट करो डीएम सर से और अप्लाई कर लो। मैं आपको जेन्युइन तरीका बता रहा हूं, इसमें आपका ही फायदा है। जितना जल्दी aadhar center लेते हो उतना जल्दी आप काम स्टार्ट कर पाओगे। तो भाई फिलहाल इस वीडियो में बस इतना। वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, और भी भेली भाई के साथ शेयर कीजिए जिनके पास बैंक बीसी बैंक मित्र बने हैं और वो लोग aadhar center खोलना चाहते हैं। ये आसान और जो कि एकदम सही तरीका है भाई, आसानी से मिल भी जाएगा और आपका काम भी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में। आज के लिए टाटा एंड बाय बाय, जय हिंद।